नमस्कार दोस्तों, Mock Test Channel में आप सभी का स्वागत है। आज के इस video में हम जो है फाइनेंशियल प्लानिंग प्रोसेस को ए टू जेड समझने वाले हैं। आपको बता दें कि जब भी आप कोई भी लाइफ इंश्योरेंस प्लान किसी को बेचते हैं, अगर आपने उनके फाइनेंशियल गोल्स को मीट करते हुए प्लान बताया तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो आपसे प्लान खरीद लें। इसलिए आपको फाइनेंशियल प्लानिंग प्रोसेस के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है ताकि आप जो है एक करेक्ट इवैल्यूएशन पे पहुंच सकें। दोस्तों, फाइनेंशियल प्लानिंग प्रोसेस में हम अपने क्लाइंट्स के गोल्स को आइडेंटिफाई करते हैं, उनके नेटवर्थ को कैलकुलेट करते हैं और साथ ही साथ उनकी फाइनेंशियल नीड्स को समझते हैं और ऐसे प्लान को सजेस्ट करते हैं जिससे कि उस नीड्स को वो पूरा कर पाएँ। दोस्तों, गोल्स को तीन पार्ट में डिवाइड किया है, short term goal, medium term goal और long term goal. Short term goal हो सकता है किसी के लिए घर पे टीवी खरीदना या फिर फैमिली को वेकेशन पे ले जाना। मीडियम टर्म गोल जैसे कि किसी के लिए घर खरीदना। लॉन्ग टर्म गोल अपनी बच्चों की हायर एजुकेशन के लिए जो फंडिंग तैयार करना या उनकी शादी के लिए फंडिंग तैयार करना, या फिर जो पोस्ट रिटायरमेंट के बाद जो आपको पेंशन के लिए प्लानिंग करने को भी हम लॉन्ग टर्म गोल्स में कैटेगराइज कर सकते हैं। आइए दोस्तों, हम इकोनॉमिक लाइफ साइकिल कॉन्सेप्ट को समझते हैं। जब बहुत सारे लोगों के ऊपर स्टडी किया गया तो उन्होंने पाया कि एक फेज़ होता है जिसे हम कहते हैं स्टूडेंट फेज़, जहाँ पे लोग जो है पढ़ाई करते हैं, अपने जॉब के लिए प्रिपरेशन करते हैं ताकि वो अपने नेक्स्ट स्टेज में जाके अर्न कर सकें, और उस अर्न करने वाले स्टेज को हम कहते हैं वर्किंग फेज़। अब वर्किंग फेज़ कुछ लोगों के लिए ट्वेंटी ईयर्स में चालू हो जाता है, कुछ लोगों के लिए ट्वेंटी फाइव या थोड़ा लेट भी चालू होता है। वहीं पे ये जो एक बार चालू हो जाता है तो अगले पैंतीस चालीस साल तक कंटिन्यू रहता है, जहाँ पे हम अर्न करते हैं पैसे। उसके बाद आता है रिटायरमेंट फेज़। रिटायरमेंट फेज़ का मतलब अब जो है हमने कमाना बंद कर दिया, बट वहाँ पे हमारे खर्चे बंद नहीं हुए हैं। खर्चे कहीं ना कहीं हमारे मेडिकल एक्सपेंसेस और बाकी खर्चों के कारण बढ़ते रहते हैं। तो इकोनॉमिक लाइफ साइकिल कॉन्सेप्ट के हिसाब से तीन फेसेस हैं। एक होता है स्टूडेंट फेज़, दूसरा होता है वर्किंग फेज़ और तीसरा होता है रिटायरमेंट फेज़। दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने देखा कि इकोनॉमिक लाइफ साइकिल में टोटल तीन फेजेस हैं, ठीक उसी तरह से अभी हम जो पढ़ने जा रहे हैं इंडिविजुअल लाइफ साइकिल, उसमें सात फेजेस हैं। अब आप सोचेंगे कि ये जानना आपके लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। ये जानना इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जब भी आप किसी क्लाइंट से मिलते हैं तो आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि ये अभी कौन से लाइफ साइकिल स्टेज में है, और उससे आप आइडेंटिफाई कर पाएंगे कि उनकी क्या-क्या ज़रूरतें हो सकती हैं, किस तरह की सोच वो रखते हैं, और उस हिसाब से आप उन्हें एक बेहतर प्लान सजेस्ट कर पाएंगे। दोस्तों, मैं पहले ही आप लोगों को डिस्क्लेमर देना चाहता हूं कि इंडिविजुअल लाइफ साइकिल के बारे में IRDA की बुकलेट में जब कवर किया गया है तो उसमें कई सारे एजेस भी मेंशन किए गए हैं। अब ये एजेस उन्होंने बहुत सारे लोगों में जब मास में स्टडी किया तो उस एज के कंक्लूजन में पहुंचे हैं।
वहीं पे मैं अपना पर्सनल व्यू आपको बता दूं कि मेरा मानना तो ये है कि लर्निंग फेज़ कभी ख़त्म नहीं होती। व्यक्ति जो है अपने जीवन काल तक कुछ ना कुछ नया सीखता ही रहता है। वहीं पे रही बात कि वो अर्न कब करना चालू करता है या कब शादी करता है, ये हर एक एक व्यक्ति का इंडिविजुअल चॉइस है। तो इस तरह से आप किसी भी क्लाइंट को जज नहीं कीजिएगा कि नहीं अब तो आप काफ़ी लेट हो चुके हैं, आप 35 के हो गए हैं, आपने अभी तक शादी नहीं की। नहीं, बिल्कुल नहीं। आपको मैंने जैसे शुरुआत में बताया कि जज करना नहीं है आपका काम, आपका काम है कि इवैल्यूएट करना, उस व्यक्ति की नीड्स को समझना और उसके हिसाब से प्लान सजेस्ट करना। 35 इयर्स की एज में आने के बावजूद अगर किसी ने शादी नहीं की है तो चलता है, कौन सा पहाड़ टूटने वाला है। दोस्तों सबसे पहला फेज़ है लर्नर्स फेज़, जो कि 25 इयर्स की एज तक रहता है। इस फेज़ तक आते आते जो है व्यक्ति अपनी पूरी एजुकेशन कंप्लीट करता है, अगर उसे कुछ हायर एजुकेशन करना हो वो कंप्लीट करता है और अपने आप को अर्निंग फेज़ के लिए रेडी करता है। नेक्स्ट स्टेज होता है अर्नर्स फेज, जो कि 25 ईयर से चालू होता है। इस स्टेज में आके व्यक्ति अपना पहला इनकम कमाना चालू करता है। ये एक बहुत ही राइट टाइम है किसी भी व्यक्ति को अप्रोच करने के लिए, क्योंकि जब व्यक्ति अर्न कर रहा होता है तब तक उस तक कोई भी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं आई होती है बच्चों की या मैरिज की और ना ही पेरेंट्स की। इस कारण से ये बहुत ही ज़्यादा अर्न करते हैं और उनके खर्चे बहुत कम होते हैं। और ये टाइम पे अगर आपने किसी भी क्लाइंट को अप्रोच कर लिया तो बहुत ही आसान हो जाता है उन्हें कन्विंस करना। दोस्तों नेक्स्ट स्टेज होता है पार्टनर एज। पार्टनर एज वो एज है जब व्यक्ति शादी करता है और शादी के साथ साथ आती हैं बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। जब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लोगों की बढ़ जाती हैं तो कहीं ना कहीं उनको अपने लिए एक इंश्योरेंस प्लान भी लेना होता है कि कल अगर उनकी किसी कारणवश असमय मृत्यु हो जाए तो उनका जो पार्टनर है उसको कोई फाइनेंशियल प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों इसके बाद नेक्स्ट एज आता है पेरेंटिंग एज। पेरेंटिंग एज 30 से 35 इयर्स के बीच में होती है, जहाँ पे बेबी आता है तो थोड़ी और एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ जाती हैं। उसके बाद आता है provider stage. Provider stage 35 to 55 years का एज होता है, जहाँ पे पेरेंट्स जो है अपनी बच्चे की हर वो ज़रूरतों को फुलफ़िल करने की कोशिश करते हैं जो कि उनसे संभव हो पाता है। इस स्टेज में ही बच्चा जो है अपनी स्कूलिंग कंप्लीट करता है, वो हाई स्कूल में जाता है, उसके बाद वो जो है अपने पूरे कॉलेज की पढ़ाई को भी इसी एज में कंप्लीट करता है। दोस्तों नेक्स्ट स्टेज होता है empty nester stage. Empty nester stage normally 55 to 65 years के एज में आता है, जहाँ पे बच्चे की या तो फिर शादी हो जाती है या फिर वो अपने एम्प्लॉयमेंट के सिलसिले में घर को छोड़ के कहीं और जाके बस जाता है। वहीं रिटायरमेंट एज जो है नॉर्मली 60 ईयर से चालू होता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेज है, क्योंकि अब तक इनके लाइफ में जब से उन्होंने अर्निंग चालू की तब से लेके आज तक वो एक रेगुलर इनकम कमाते गए और इस स्टेज में आके उनकी इनकम पूरी तरह से बंद हो जाती है और उनका हेल्थ भी कहीं ना कहीं इफेक्ट होना चालू होता है।
आइए दोस्तों हम समझते हैं इंडिविजुअल व्यक्ति की क्या-क्या नीड्स हो सकती हैं। पहली नीड होती है एनेबलिंग फ्यूचर ट्रांजैक्शन। वो आज से ही अपने बच्चे की हायर एजुकेशन, उसकी शादी और अपनी रिटायरमेंट की प्लानिंग करना चाहता है। दोस्तों नेक्स्ट नीड होती है मीटिंग कंटिजेंसीज। आप सभी जानते हैं मुसीबतें जो हैं बताकर नहीं आती हैं, ठीक इसीलिए आप लोगों को पहले से प्लान करना पड़ता है। इन केस अगर अनएम्प्लॉयमेंट हो जाए या हॉस्पिटलाइजेशन का एक बड़ा खर्चा निकल आए या किसी की डेथ हो जाए तो उसको हम जो है इंश्योरेंस की मदद से कवर कर लें ताकि हमारी सेविंग्स उस कारण से इफेक्ट ना हो। दोस्तों तीसरी नीड होती है वेल्थ एक्यूमुलेशन। हर व्यक्ति चाहता है कि अपनी अर्निंग फेज में ही इतना पैसा वो कमा ले कि रिटायरमेंट के टाइम आते आते इतना वेल्थ एक्यूमुलेट हो जाए कि किसी और से पैसे मांगने ना पड़े। दोस्तों आप लोगों ने अभी तक जो है लोगों की इंडिविजुअल नीड्स को समझा। आइए अब हम डिस्कस करते हैं कौन से ऐसे फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स हैं जो कि आपको इन नीड्स को फुलफिल करने में मदद करेंगे। दोस्तों इसमें सबसे पहला आता है ट्रांजैक्शनल प्रोडक्ट। जब भी आपके गोल्स पास आ रहे हों तो बहुत ही ज़रूरी है कि आप अपने एसेट्स को सेल करके उसे लिक्विड में रखें अपने बैंक डिपॉजिट में, ताकि कल अगर आपको अचानक से पैसों की ज़रूरत पड़े तो आप उसे निकाल सकें। अब जहाँ पे अगर आपने कहीं मार्केट में इन्वेस्ट कर रखा हो तो मार्केट फ्लक्चुएशंस के कारण हो सकता है कि आपकी जो नेट वैल्यू है उसमें बहुत बड़ा फ़र्क आ जाए, तो वो आप नहीं चाहते, इसलिए आप क्या करते हैं कुछ टाइम पहले ही उसे निकाल के बैंक डिपॉजिट्स में रख लेते हैं। ये रियल एस्टेट के केस में भी बहुत ही वैलिड है, क्योंकि अगर आप सोच रहे हैं कि अपनी बच्चों की पढ़ाई कराने के लिए आप अपनी ज़मीन को बेच के जो है उन्हें पढ़ाएंगे, तो हो सकता है जिस साल आप उसे बेचने जाएँ तो आपको उसकी सही कीमत ना मिले। दोस्तों दूसरा आता है कंटिजेंसी प्रोडक्ट, यानी कि इंश्योरेंस। इंश्योरेंस एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि आपको अनफोर्सिन इवेंट या फिर ऐसी घटना है जिसे आप पहले से प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, उसके अगेंस्ट जो है फाइनेंशियल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो ऐसा तो है नहीं अगर आपने इंश्योरेंस कराया तो जो है आपकी लाइफ सेफ हो गई, नहीं, लाइफ को जो रिस्क है वो तो रिस्क कैरी करता है, बट उसके आने वाले जो फाइनेंशियल रिपरकशंस हैं उससे आप प्रोटेक्ट हो जाते हैं। वहीं दोस्तों वेल्थ एक्यूमुलेशन के लिए भी हमारे इंश्योरेंस में कई सारे प्रोडक्ट्स हैं। इसके अलावा शेयर्स में लोग इन्वेस्ट करते हैं, बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करते हैं, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं, ताकि वो वेल्थ को क्रिएट कर सकें। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप किसी भी व्यक्ति की फाइनेंशियल प्लानिंग करके देते हैं तो ये चार चीज़ों को डेफिनेटली देखें। पहले कि आज की उनकी क्या ज़रूरतें हैं, क्योंकि ऐसा ना हो कि आपने उनसे इतना बड़ा एक अमाउंट इन्वेस्ट करा दिया कि उनकी आज की ज़रूरतें ही नहीं पूरी हो पा रही हैं, तो कुछ सालों बाद वो डेफिनेटली उस प्लान को बंद करा देंगे। दूसरा, उनकी ज़रूरतों को पूरा कराना भी आपको इम्पोर्टेंट है। ऐसा नहीं कि आपने इन्वेस्टमेंट अमाउंट इतना छोटा बता दिया उन्हें कि उनकी जो फ्यूचर गोल्स हैं वो उससे पूरे ही नहीं होंगे, और ये रियलाइजेशन उन्हें आएगा, हो सकता है आज आए या दो साल या पाँच साल बाद आए कि आपने जो इन्वेस्ट करने वाला अमाउंट बताया था वो इतना छोटा था कि उससे तो मेरे को नहीं लगता कि गोल्स पूरे हो रहे हैं।
वहीं पे बहुत इंपॉर्टेंट है कि इनकम सबका एक जैसा नहीं है, उस व्यक्ति की क्या इनकम है उस हिसाब से उसे एक प्लान सजेस्ट करें। ऐसा ना हो कि उसके ऊपर बहुत ही एडिशनल दबाव आ जाए आपके एक प्लान के कारण। वहीं पे हर व्यक्ति की रिस्क लेने की कैपेसिटी एक जैसी नहीं होती। कुछ लोग जो है ज़्यादा रिस्क ले पाते हैं, कुछ लोग रिस्क से बिल्कुल दूर भागते हैं। तो उस सबको ध्यान में रखते हुए ही आपको उनको प्लानिंग करके देना होता है। दोस्तों, कई लोग मुझसे पूछते हैं कि फाइनेंशियल प्लानिंग का राइट टाइम क्या है। फाइनेंशियल प्लानिंग हर व्यक्ति को तब से चालू कर लेना चाहिए जब वो अपनी पहली इनकम कमाना चालू करता है। वही राइट टाइम होता है इन्वेस्टमेंट चालू करने के लिए भी और एक प्रॉपर फाइनेंशियल प्लानिंग के लिए भी। वहीं पे अगर वो विंडो आपने मिस कर दिया तो आज का जो डेट है ये आपके लिए राइट टाइम है फाइनेंशियल प्लानिंग को सीरियसली लेने का। दोस्तों, आप लोग तो सभी जानते हैं कि आजकल इतने सारे इन्वेस्टमेंट प्रोडक्ट्स मार्केट में आ गए हैं कि लोग कंफ्यूज हैं कि कौन सा प्रोडक्ट में वो इन्वेस्ट करें। वहीं पे अगर आपने उन्हें राइट गाइडेंस दे दिया तो आपके सेल्स को होने से कोई नहीं रोक सकता। दो और चीज़ें चेंज हो रही हैं। एक तो महंगाई इतनी बढ़ रही है कि लोगों को समझ आने लगा है कि अगर आज से प्लानिंग नहीं किया तो जो है आगे जाके प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। लोगों को इंश्योरेंस जैसे प्रोडक्ट्स के बारे में भी इंफॉर्मेशन आ गई है कि इंटरनेट इतना ज़्यादा लोगों तक पहुंच चुका है कि आज कोई भी जानकारी किसी से छुपी नहीं है। वहीं पे लोगों की लाइफस्टाइल भी बदल रही है। लोग जहाँ पे बेसिक चीज़ों से संतुष्ट हुआ करते थे, आज उनको और बड़ी-बड़ी चीज़ें चाहिए, बड़े-बड़े गोल्स हैं उनके। दोस्तों, इस तरह की जानकारी आप तक पहुंचाने में हमारी बहुत मेहनत लगती है। कहीं ना कहीं एक ही बात को बहुत बार रिपीट करना पड़ता है ताकि आप तक राइट इन्फॉर्मेशन पहुंचा सकूं। इसी तरह से हमें सपोर्ट करते रहिएगा। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।